कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव अभी आपकी राशि में विराजमान हैं और 11 फ़रवरी इस दिन शनि अस्त होने वाले हैं। देखिए, ज्योतिष में अगर मैं शनि की बात करूं तो शनि को एक तो देखकर आपको डरना नहीं है, क्योंकि शनि व्यक्ति के जीवन में अनुशासन में रहना और न्याय का सम्मान करना सिखाते हैं। जैसे एक शिक्षक होता है ना, जो व्यक्ति के जीवन में ऊर्जा को सही दिशा में ले जाकर हमें गलती करने से रोकता है, पहले प्यार से और फिर थोड़ा सा दंड देकर एक शिक्षक हमें सुधारता है। इसी तरह से शनि करते हैं। शनि भी व्यक्ति को जीवन में अनुशासन बनाने में मदद करते हैं और साथ ही हमें यह भी सिखाते हैं कि गलती करोगे तो दंड भी मिलेगा। जैसे टीचर गलती करने पर दंड देता है ना, वही स्थिति शनि की हमारे जीवन में होती है। और हाँ, एक बात और है कि अगर किसी भी व्यक्ति को शनि का आशीर्वाद मिल जाता है, सबसे पहली चीज़ तो वो व्यक्ति मर्यादा में रहकर काम करना सीख जाता है। और साथ ही अब कोई भी जब शनि कठिन निर्णय लेते हैं तो उसका परिणाम क्या होगा कि जीवन में कठिनाई का सामना तो करना पड़ेगा, लेकिन बाद में शनि की कृपा भी उतनी ही होती है, क्योंकि वो आपके जीवन में एक स्थिरता लेकर आता है। अब शनि का अस्त होना, शनि का अस्त होना आपके लिए, कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह के प्रभाव देने वाला है। अब ये जो शनि की अपनी राशि है कुंभ राशि, ये इसकी मूल त्रिकोण राशि है, जहां वो सबसे ज्यादा शक्तिशाली होते हैं, जहां उनको सबसे ज्यादा परिपक्व माना गया है। ग्यारहवीं राशि है और साथ में ये वो राशि है जहां इच्छा पूर्ति भी संभव होती है, क्योंकि ये मूल त्रिकोण राशि है। उसमें देरी जरूर देखने को मिल सकती है आपको कि आपको नहीं मिला हो अभी तक, कोई इच्छा पूर्ति ना हुई हो, देरी तो होगी लेकिन इच्छा पूरी जरूर होगी, क्योंकि ये शनि का काम है कि शनि जहां बैठेगा उस घर से जुड़ी इच्छाएं पूरी करेगा, धीरे ही सही लेकिन करेगा ही करेगा। अब शनि अस्त हो रहे हैं और शनि का अस्त होने का मतलब है कि एक तो साढ़े साती का चरण चल रहा है आपके ऊपर, जो कुंभ राशि के जातक हैं तो द्वितीय चरण चल गया है। तो अस्त होने का मतलब है कि जब शनि अस्त होंगे तो उनके जो प्रतिकूल प्रभाव है ना, उनका असर जीवन में कम देखने को मिलेगा लोगों के ऊपर। जो नेगेटिव चीज़ हैं तो यहाँ शनि थोड़े कमज़ोर अवस्था में आ जाते हैं जब शनि अस्त होते हैं या कोई भी ग्रह जब अस्त होता है। और शनि अस्त होने के बाद कई ऐसी चीज़ों में यहाँ फ़ायदा कराने वाले हैं जो आपके जीवन में नेगेटिव चल रही थी। अब कैसे आपके लिए इनका रिजल्ट अच्छा हो सकता है, मैं ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगी। साथ ही मैं ये भी बताऊंगी कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि शनि आपको पीड़ित कर रहे हैं। वैसे तो आपके ऊपर साढ़े साती चल रही है, लेकिन अगर आपकी कुंडली में ग्रह शनि की स्थिति मौजूद है तब आपको कम उसके नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो चलिए अब जानते हैं विस्तार से। तो आपके लिए शनि बारहवें भाव के स्वामी है और आपकी लग्न के स्वामी हैं और लग्न में ही अस्त होने वाले हैं।
तो लग्न में अस्त होने से एक तो आपको अपने ऊपर ध्यान ज़्यादा देना होगा, स्वास्थ्य का ज़्यादा ध्यान रखना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। दांत संबंधी हो गई, आंख संबंधी हो गई, ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं और लग्न में ही ये अस्त हो रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि स्वास्थ्य का ध्यान रखें, सतर्कता बरतनी है, सिर्फ ऐसा नहीं डरना है, सतर्कता बरतनी है। अब बात करते हैं आपके करियर की। तो आपको अपने नौकरी के पैटर्न में बदलाव देखने को मिलेगा और साथ में आपको यात्राओं का योग बन रहा है, यात्राएं आपको ज़्यादा करने को मिल सकती हैं, काम के सिलसिले में यात्राएं आपकी हो सकती हैं। और यहाँ आपके मन में ये विचार भी आ सकता है क्यों ना जॉब बदलनी पड़ जाए, क्यों ना जॉब बदल लें, ऐसी स्थितियाँ भी आपके मन में आ सकती है। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, आप व्यवसाय कर रहे हैं, तो साझेदारी के साथ व्यवसाय कर रहे हैं, तो यहाँ आपको रिजल्ट तो मिलेंगे, अच्छे लाभ भी आपको होंगे, लेकिन अपनी साझेदारी के साथ अपनी बॉन्डिंग को अच्छे बनाकर चलना पड़ेगा। जब भी कोई डिसीज़न लें तो अच्छे से सोच समझकर डिसीज़न लें, क्योंकि कोई गलती की गुंजाइश ना करें, कोई गलती की गुंजाइश नहीं रखनी है। तो आपको अपने मुनाफे को पाने के लिए बस अपनी जो रणनीतियां हैं उन पर ध्यान देना है। धन की मैं बात करूं तो देखिए, धन भी प्राप्त होगा आपको, ऐसा नहीं धन प्राप्त नहीं होगा। यहाँ से अस्त शनि कमज़ोर हो चुके हैं, तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पर पड़, पड़ रही है, तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पर है, तो क्या वहाँ आपको साहस भी रहेगा, वहाँ आपको जो पराक्रम है वो भी रहेगा। लेकिन उसके स्वामी कहाँ बैठे हैं? उसके स्वामी बैठे हैं, तीसरे भाव के स्वामी बैठे हैं आपके बारहवें भाव में। तो यहाँ यात्राओं का योग बनाएंगे और यात्राओं से धन खर्चे का योग भी बनेगा। रिश्तों के बात करें तो रिश्तों में चीज़ें जो हैं वो ठीक ठाक देखने को मिलने वाली हैं। बस अपने आपसी प्रेम को बनाए रखना है, विश्वास को बनाए रखना है, तालमेल को ठीक रखना है, अहंकार अपने अंदर नहीं लेकर आना है। अहंकार आएगा तो अहंकार क्या करता है? अहंकार तो सब कुछ बर्बाद कर देता है। तो अहंकार जीवन साथी के साथ टकराव लेकर आ जाएगा। तो ऐसी स्थिति में अहंकार नहीं करना है। तो थोड़ी सी सावधानी रखते हुए आपको हर एक काम पर ध्यान देना है, फिर उसका लाभ भी मिलेगा। अच्छा, आप इससे लाभ कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जानना कि कैसे आप अपने शनि को, शनि अस्त हैं लेकिन जो शनि के प्रभाव हैं उनको आप कमी कैसे कर सकते हैं उन चीज़ों में, इसके लिए आप उपाय ज़रूर करें, बहुत लाभदायक रहेगा। सबसे पहली चीज़ है कि आपकी कुंडली में ग्रह ये जो शनि है ये पीड़ित है या नहीं, कमज़ोर है नहीं है या नहीं, ये आप देख लें, क्योंकि आपकी जो जन्म की स्थिति है जन्म में जो शनि की स्थिति है वो भी मायने रखती है। तो अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिक रहा है तो समझ लीजिए शनि कमज़ोर अवस्था में है, आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है, कई तरह की मुसीबतें आ रही हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, सफलता नहीं मिल रही है, तो शनि कमज़ोर हैं। लगातार स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां बनी हुई हैं तो शनि कमज़ोर है। आप अंदर से उदास महसूस कर रहे हो और साथ में आ, मन जो है वो एकदम उचटा हुआ मन है तो भी शनि कमज़ोर है, पीड़ित है। कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। अब आपको करना क्या है, चलिए अब उपाय हम बताते हैं कि क्या उपाय आप कर सकते हैं जो बहुत लाभदायक रहेंगे, ज़रूर करने हैं। शनि ग्रह को मजबूत कैसे कर सकते हैं? शनि देव मजदूरों के कारक हैं, गरीबों के कारक हैं। शनिदेव को मजबूत करने के लिए क्या करना होगा? ज़रूरतमंद लोगों को, देखिए ऐसे ही किसी को नहीं, ज़रूरतमंद लोगों को खाने पीने की, पहनने की, ओढ़ने की कुछ भी चीज़ अगर आप उनको दान कर सकते हैं अपने सामर्थ्य के अनुसार, तो वो सबसे अच्छा चीज़ आपके लिए होगी। शनिवार के दिन किसी भी शनि मंदिर में जाएं, वहाँ सरसों के या फिर तिल के तेल का एक दीपक जलाएं और दीपक में थोड़े से तिल भी डाल दें तो और भी अच्छा हो जाएगा। और क्या कर सकते हैं, एक के बाद एक उपाय मैं आपको बता सक बताऊंगी जिनमें से आप कोई भी उपाय कर सकते हैं। देखिए, भगवान शंकर को शनिदेव का गुरु माना गया है। ऐसे में और देखिए भगवान भगवान शंकर क्या है, वही वहीं से शुरू है सब कुछ और वहीं पर अंत है, देवों के देव हैं। ऐसे में शनिवार के दिन एक लोटे में जल लेकर और पुष्प लेकर और थोड़ा सा गंगा जल डालें, काले तिल भी डाल सकते हैं, एक लोटा जल भी आप डाल देंगे तो भी चलेगा। भगवान शिव पर चढ़ाएं। प्रति सोमवार शनिवार को करें और सोमवार को भी करें। भगवान शिव को प्रसन्न करके आप शनिदेव के प्रकोप से आसानी से बच सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव अकेले ऐसे हैं जिनसे शनिदेव डरते हैं। जो शनिदेव अकेले ऐसे हैं, भगवान शिव से शनिदेव डरते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे सकती हैं। और भी कुछ नहीं कर सकते, दान नहीं करना, शनि मंदिर नहीं जाना, तो भगवान शंकर की उपासना करें। बंगाल भगवान शंकर की उपासना करने से शनिदेव की चीज़ों में राहत देखने को मिलेगी। शनिवार और सोमवार दोनों दिन आप करें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा उपाय आपके लिए है ये। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।